हेलो दोस्तों, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल जैसा कि वीडियो के टाइटल में आपने पढ़ लिया होगा कि आज हम आपको बताने वाले हैं कि जो भारतिये रेलवे है वो एक साल के अंदर कितनी इलेक्रिसिटी की खपत करता है और उसका कितना प्राइज होता है तो पहले बात कर लेते हैं कुछ बेसिक इंफोरमेशन की डिजल लोको मोटिफ को इलेक्रिकल में कनवर्ट किया जा रहा है मतलब कि जितने भी डिजल लोको मोटिफ हैं उनको धीरे धीरे हटाया जा रहा है और electrical की तरफ ध्यान दिया जा रहा है जिसकी वज़े से जो हमारा electricity है उसकी खपद भी बढ़ते जाएगी उसकी खपद भी बढ़ते जाएगी तब ही तक railway को जो मैं average electricity की बात करूँ तो वो पढ़ रही थी 3.26 यानि की 3.26 पैसे के यानि 67,368 किलोमीटर के ट्रैक हैं जिसमें 22,550 ट्रेन रन करती हैं जो कि अपने आप में दुनिया का एक बड़ा नेटवर्क है जिसमें 2 करोड 20,00,000 लोग रोज ट्रेवल करते हैं वहीं 30,40,000 टन माल डेली ट्रांसपोर्ट होता है यानि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ह तो अब बात कि लेते हैं कि जो रेलवेज हैं वह एक साल के अंदर कितने इղक्रिसीटी को खरच करता है तो अगर बिलियन में बात करें तो हर साल भारतीय रेलवेज 8.5 बिलियन उनिट इलिक्रिसिटी खतम करता है यानि कि 1850 करोड यूनिट की इलेक्रिसीटी खपत होती है हर साल अगर इसका प्राइज निकालें तो आएगा 6031 करोड रूपीज इतना electricity bill को खर्च करती है रेलवेज जिसमें 1600 करोड रेलवे के रनिंग के लिए यूज होता है वहीं बचा हुआ 250 करोड वो यूज होता है हमारे वर्क्शॉप इस्टेशन पर जितना भी काम होता है और कार्याले में जितनी भी electricity का यूज होता है वो सारा हमारा 500 करोड के अंदर में यूज होता है और एक इंपोर्टेंट बात आपको बता दें कि ये electricity का प्राइज अलग-अलग corporations, limited companies से अलग-अलग rate में तै होता है तो fix नहीं है बट average इतना ही होता है कि 3.26, 3.5 या फिर किसी किसी का 4 रुपए भी पढ़ता है तो railways को इस हिसाब से electricity variation मिलता है लेकिन average की बात करें तो इतना ही होता है आशा करता हूँ वीडियो अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी होगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजे और हमारे चैनल को subscribe कर लिजे क्योंकि हम ऐसे information वीडियो आपके लिए चैनल पर provide कराते रहते हैं